जै माताली जातियो मैं नंद्रविसकर्मा आप सभी का आपके अपने इस चैनल नंद्रविसकर्मा में हारदिक स्वागत करता हूँ आज मैं आपको बताऊंगा कि वन सरक्षन किसे क्याते हैं बन सरक्षन की परिवासा बताऊंगा मैं आपको प्रयास करूँगा कि बन सरक्षन की परिवास आपको अच्छी तरह से समझा सकूँ तो जो बन सरक्षन आप अपने स्कीन पर देख रहे हैं इसका सामानर्थ होता है जो सरक्षन होता है इसका सामानर्थ होता है नश्ठ होने से बचाना हम किसी भी सब्द के साथ सरक्षन का प्रयोग करते हैं तो उसका सामा नर्थ हो जाता है नश्ठ होने से बचाना हमने बन के साथ सरक्षन का प्रयोग किया तो हो जाएगा वनों को नश्ठ होने से बचाना वन सरक्षन के लाता है क्या के लाता है वन सरक्षन तो हमारी कहना का तात पर है जब किसी के साथ सरक्षन लग जाता है तो उसका सामा नर्थ हो क्यालता है नश्ठ होने से बचाना तो बैन सरक्षन है और था बनों को लिस्ट होने सी बचाना क्यालाता है टो अलाता है वन्ड चाहँ करता हूँ है कि आपको परिवासा समझ में आ चुकी आपको कि जिए वन रंक जान therap आप इसकि परिवासा जाता है जो सर्रक्षण है यह सब्द जिसके साथ लग जाता है उसका तात्पर होता है नश्ठ होने से बचाना तो तो इसकी भी परीमा से इसी प्रिकार कुछ बनेगी कि बनने जीवों को नश्ठ होने से बचाना बनने जीवों को क्या करने से बचाना नश्ठ होने से जहां भी सरक्षन लगा रहता है उसका अरतिया ही होता कि नश्ठ होने से बचाना तो बन्न जीवों सरक्षन अर्थत बन्न जीवों को नश्ट होने से वचाना तो देखें वन जीवों को नश्ट होने से वचाना बन्न जीवों सरक्षन कहलाता है तो उम्मीद करता हूं कि आपको परिवास अच्छी लगी होगी कि आपको परिवास अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो बनने जीव सरक्षन की परिवासा क्या है जिसके साथ सरक्षन लगा है तो उसका सामा नरत होता है नश्ठोने से बचाना बनने जीव सरक्षन और ता बनने जीवों को नश्ठोने से बचाना और तो सरक्षन की जानगारी तो हो चुकी किसी की भी साथ सरक्षन लग जाए तो सकर्त यहीं निकलेगा नश्ठोने से बचाना बन सरक्षण और तब बनों को नश्ठोने से बचाना बन सरक्षण कहलाता है बनने जीव सरक्षण तो बनने जीव को नश्ठोने से बचाना बनने जीव सरक्षण कहलाता है ज़िए आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जै माता दी साथ यूग